सोशल मीडिया पर इन दिनों एक दिल दहला देने वाला वीडियो वायरल हो रहा है। इसमें एक ससुर अपने बेटे के सामने ही अपनी बहू को पीटता नजर आ रहा है। ये पूरा वाक्या पास के सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गया है। आपको बता दें कि कमरे के अंदर महिला के पति के अलावा दो और महिलाएं मौजूद होती हैं, लेकिन कोई भी महिला की मदद नहीं कर पाता है। तो ऐसे में सवाल है कि पार्टनर के हिंसक बर्ताव को कैसे पहचानें और अगर मारपीट की शिकार है तो क्या करें। नमस्कार, मैं हूं स्नेहा और आप देख रहे हैं the news fifteen. Partner के हिंसक व्यवहार को कैसे पहचानें, सबसे पहले हम इस बारे में बात करते हैं। रिलेशनशिप में या शादी होने के बाद इस बात का ध्यान आप जरूर रखें कि कहीं आपके पार्टनर में सबसे ज्यादा गुस्सा करना, आपको मारने या बेइज्जती करने जैसी आदत तो नहीं है। कई बार महिलाएं घरेलू हिंसा के मामले में चुप रहकर सब कुछ बर्दाश्त करती रहती हैं, जबकि ऐसा करने से पार्टनर की हिम्मत और बढ़ जाती है। घरेलू हिंसा के शिकार हो रही हैं तो क्या करें? भारत में अगर कोई भी महिला अपने घर में शारीरिक, मानसिक, आर्थिक या फिर यौन शोषण का शिकार होती है तो वो घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम दो हज़ार पाँच के तहत पुलिस में शिकायत दर्ज करवा सकती है। इसको लेकर सबसे शुरुआती कानून डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट यानी दहेज विरोधी अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में बना, क्योंकि घर में महिलाओं से मारपीट के अधिक मामले पहले दहेज से संबंधित होते थे, इसलिए इस अधिनियम में उन्नीस सौ तिरासी और उन्नीस सौ छियासी में दो नई धाराओं, धारा चार सौ अट्ठानवे ए और धारा तीन सौ चार बी को I P C यानी भारतीय दंड संहिता में जोड़ा गया। लेकिन घरेलू हिंसा को लेकर जो अब ज्यादातर मुकदमे protection of women against domestic violence act यानी घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम दो हज़ार पाँच के तहत ही दर्ज होते हैं। महिला चाहे तो ड्यूटी ऑफिसर या प्रोटेक्शन ऑफिसर को संपर्क कर सकती है। वो चाहे तो किसी जज को भी पूरी कहानी बताकर अपनी शिकायत दर्ज करवा सकती है। आज के समय में महिलाओं से जुड़े emergency case fast track court में भी हल किए जाते हैं। इनमें पीड़ित को तुरंत न्याय दिलाने की कोशिश की जाती है। महिला चाहे तो महिलाओं से जुड़े एन जी ओ से भी संपर्क कर सकती है। घरेलू हिंसा के कारण प्रभावित हो सकता है स्वास्थ्य। घरेलू हिंसा व्यक्ति का मूड, नींद, डेली लाइफ, हर एक चीज को प्रभावित कर सकता है। कई बार खराब रिश्ते के कारण कपल का मानसिक स्वास्थ्य भी प्रभावित होता है। इससे स्ट्रेस, ब्लड प्रेशर बढ़ने की संभावना होती है। इसका सेहत पर बुरा असर पड़ता है। हाइपरटेंशन और हार्ट की समस्याओं से भी जूझना पड़ सकता है। घरेलू हिंसा में हो सकती है तीन साल की सजा। घरेलू हिंसा अधिनियम सिविल केस है, क्रिमिनल केस नहीं, इसलिए इसमें दोषी के लिए सजा से अधिक मुआवजे का प्रावधान है। लेकिन घरेलू हिंसा के कई मामले ऐसे होते हैं जिसमें क्रिमिनल मामले के तहत कई और धाराएं भी जुड़ जाती हैं। धारा चार सौ अट्ठानवे ए के तहत क्रूरता एक गंभीर अपराध है। ऐसे में इस धारा के तहत एक साल से लेकर तीन साल तक के जेल की सजा हो सकती है, साथ में जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। उम्मीद है कि आपको हमारी ये खबर अच्छी लगी होगी। बाकी अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।